Hello students, welcome to Vidya Institute. आज की क्लास में हम रिफ्रैक्शन क्लास टेंथ का एक न्यूमेरिकल सॉल्व करेंगे। काफ़ी इंटरेस्टिंग न्यूमेरिकल है, इम्पोर्टेंट है, ध्यान से समझेंगे सभी। The filament of a lamp is 80 centimetre from a screen. एक लैंप का filament 80 centimetre from screen, screen से 80 सेंटीमीटर है। तो मान लेते हैं कि हमारी यहाँ पे स्क्रीन है और ये हमारा यहाँ पे फिलामेंट है। तो जो फिलामेंट है ये वो स्क्रीन से 80 सेंटीमीटर की डिस्टेंस पे है, है ना। तो यानी हम ये कह सकते हैं कि ये डिस्टेंस इन दोनों के बीच की 80 सेंटीमीटर है। आगे पढ़ते हैं। And converging lens form an image of it on screen. और ये जो फिलामेंट है एक कन्वर्जिंग लेंस से इमेज बना रहा है इस स्क्रीन पे, मैग्नीफाइड थ्री टाइम्स। ये जो इमेज है वो थ्री टाइम्स मैग्नीफाइड है। यहाँ पे जो इमेज बनेगी वो थ्री टाइम्स होगी, ठीक है। Find the distance of the lens from the filament. Lens की फिलामेंट से डिस्टेंस निकालनी है, यानी हमें ये you find करना है एंड the focal length, और इस लेंस की फोकल लेंथ हमें फाइंड करनी है, ठीक है। तो ध्यान से समझेंगे सभी। सबसे पहली बात तो ये है कि आपको यहाँ फिगर से दिखाई दे रहा होगा ये ऑब्जेक्ट डिस्टेंस है और ये इमेज डिस्टेंस है। तो इन दोनों का सम कितना है according to question, u plus v equal to 80 centimetre. इस क्वेश्चन में u plus v 80 centimetre है, इसको हम फर्स्ट इक्वेशन डाल देते हैं। एंड दूसरी बात क्या गिवन है, मैग्निफिकेशन। मैग्निफिकेशन थ्री गिवन है और मैग्निफिकेशन को हम एम से डिनोट करते हैं और सभी को पता होना चाहिए मैग्निफिकेशन होता है माइनस वी अपॉन यू.
तो यहाँ से हमें v equal to three U मिल रहा है, इसको हम पुट कर देते हैं फर्स्ट इक्वेशन में। तो फर्स्ट इक्वेशन में जब हम ये पुट करेंगे तो क्या मिलेगा, u plus three U equal to three, sorry eighty. तो four U equal to eighty, तो यहाँ से u की वैल्यू मिल गई ट्वेंटी सेंटीमीटर। तो u हमारा ट्वेंटी सेंटीमीटर आ गया। ठीक है, अब जब u twenty centimetre आ गया तो हम यहाँ से निकाल लेंगे v, three into twenty यानी सिक्सटी सेंटीमीटर। यानी हमारे क्वेश्चन का आंसर आ गया distance of filament from lens. Lens से फिलामेंट कितना दूर है, ट्वेंटी सेंटीमीटर। तो एक आंसर हमारा ये आ गया। अब हमें क्या निकालना है, दूसरी चीज़ निकालनी है फोकल लेंथ। तो उसके लिए हमें लेंस फार्मूला अप्लाई करना पड़ेगा और सभी को साइन कन्वेंशन से आपको पता होगा, बाय साइन कन्वेंशन u हमेशा नेगेटिव होता है, तो u minus twenty और v हो गया सिक्सटी। और लेंस फॉर्मूला, लेंस फॉर्मूला क्या होता है, one upon v minus one upon u equal to one upon f. तो ये वाला फॉर्मूला अप्लाई करके हमारा f आ जाएगा। तो one upon sixty minus one upon minus twenty, ये एलसीएम ले लेंगे सिक्सटी, ये प्लस थ्री, तो four upon sixty equal to one upon F, F equal to fifteen centimetre. तो इसका मतलब क्या हो गया, जो हमारी फोकल लेंथ है वो कितनी हो गई, 15 सेंटीमीटर। तो ये हमारा आंसर हो गया। तो इस तरह से मैंने आपको इस क्वेश्चन में दो चीज़ें बताई हैं कि किस तरह से हम ऑब्जेक्ट डिस्टेंस निकाली है हमने और कैसे फोकल लेंथ निकाली है। तो सभी को समझ में आ गया होगा। अब स्क्रीन पर आपको RefractionOfLight की प्लेलिस्ट नज़र आ रही होगी, वहाँ पे आप बहुत सारे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और रे डायग्राम वगैरह देख सकते हैं। Thank you very much.